जय मां डाट काली भक्तों। आज का जो वीडियो है, आप सभी को पता है ये साल जो है कहा जा रहा है कि 2024 न्यूमरोलॉजी यानी कि अंक शास्त्र के हिसाब से आठ नंबर बन रहा है और आठ नंबर है शनिदेव का नंबर। तो ग्रहों में जब हम शनिदेव की बात करते हैं, शनिदेव होते हैं हमारे कर्मों के राजा, हमारे कर्मों के जज, जो हमारा जजमेंट करते हैं, हमें न्याय दिलाते हैं हमारे कर्मों के अनुसार। अब अगस्त चल रहा है, अगस्त भी आठवां महीना है और आठवें महीने पे ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ क्योंकि मेरे पास आए दिन इस तरीके की समस्याएँ आ रही हैं कि गुरुजी सब कुछ करने के बाद भी हम ज्यों के त्यों हैं, यानी कि नीलबटे सन्नाटा, कुछ भी फायदा नहीं होता है। उपाय करते हैं, निवारण नहीं होते हैं, इतनी अच्छे अच्छे कर्म करते हैं तो भी हमारे साथ बुरा होता है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? कुछ ऐसे सिम्टम बताऊँगा आज मैं शनिदेव को लेकर जिससे आप अपनी परेशानी का पता लगा सकें। कहीं शनिदेव तो नहीं जिनके वजह से हमारी कर्मों की सजा हमें मिल रही है और सब कुछ करने के बाद भी हम विफल हो रहे हैं। कैसे आप पहचान सकते हो और वो कौन से उपाय हैं जिससे हम शनिदेव की कृपा हम पा सकते हैं, साक्षात उनकी जो है उपकार हम पा सकते हैं और अपने कर्मों का सुधार हम कर सकते हैं। समझ जानकारी शनिदेव साढ़े साती ढैया या किसी प्रकार की परेशानी जो आपके जीवन में होती है। अब मैं उदाहरण के तौर पे बता दूँ कि सबसे पहले तो मैं ये बताऊँगा कि शनिदेव नाराज हैं तो कैसे पता लगाना है। धन की कमी हो रही है तो शनि आपका कहीं ना कहीं कमजोर है। संबंधों में खराबी आ रही है, यानी कि वैवाहिक जीवन आपके बहुत कलेश भरे हो गए हैं और तलाक तक की नौबत आ गई, तो शनिदेव आपको आपके कर्मों की सजा दे रहे हैं और पद और प्रतिष्ठा में आपकी हानि हो रही है, मान सम्मान में हानि हो रही है, तो कहीं ना कहीं शनिदेव आपके ऊपर कोप कर रहे हैं। और किस तरीके से उनके उपाय करे जाएँ ताकि शनिदेव का हम उपकार मान सके। जैसे भी बुरे कर्म करे हैं, जितने भी बुरे कर्म करे थे, उनके बदले हम उन कर्मों का सुधार कर रहे हैं और सुधार के बाद हमें हर एक मान सम्मान, वैवाहिक जीवन शांति और धन में जो कमी थी वो आपकी पूर्ण होने लगे, ठीक होने लगे, कर्जे उधारी से आप मुक्ति पा रहे हो, बीमारियों से मुक्ति पा रहे हो। पर होगा कैसे? वीडियो पूरा सुनना पड़ेगा, समझना पड़ेगा और उसके आधार पर ये कार्यों पर आपको ध्यान करना पड़ेगा और परेशानी का हल भी इसी वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा। अब मैं वीडियो पूरी तरीके से आपको समझाने से पहले आप लोगों से हमेशा की तरह एक निवेदन करना चाहूँगा, अगर आपकी ज़िंदगी में किसी प्रकार की समस्या और आप समस्या का समाधान चाहते हो हंड्रेड परसेंट, तो आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट हो सकते हो, पर्सनली मुझसे संपर्क कर सकते हो। वो कैसे? आप मेरा यूट्यूब चैनल का नाम नीचे ब्लिंक करते हुए देख रहे हो, Officialdevibhagwatishakti के नाम से।
सेम इसी नाम से मेरा इंस्टाग्राम प्रोफाइल है, वहाँ इनबॉक्स पे जाकर, मैसेज बॉक्स पर जाकर आप अपॉइंटमेंट लिखें। एक छोटी सी अमाउंट पे करने के बाद आप मेरे साथ अपॉइंटमेंट बुक कराएँ, टाइम बुक कराएँ। टाइम पे जो आपको टाइम दिया जाएगा उस निर्धारित समय पे आपसे मैं बात करूँगा इंस्टा कॉल के माध्यम से, और जो भी प्रॉब्लम होगी आपसे डिस्कस करके आपको 101% सॉल्यूशन दूँगा, समाधान दूँगा उस समस्या का। अब वीडियो को शुरू करते हूँ। तो वीडियो में जैसे मैंने बताया था कि शनिदेव जब आपको परेशान करने लगे तो समझ लें कि अब इन चीज़ों पर ध्यान देने का समय आ गया। वो कौन सी चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, पर मैं आपको बता दूँ कि शनिदेव जो है ना वो सख्त मिजाज के हैं। शनिदेव का जो स्वभाव है एक न्यायाधीश की तरह है, जो सिर्फ सबूतों पर बात करता है। जज्बातों की जो शनि के सामने कोई वैल्यू नहीं होती है। आप जैसा करते हैं, जिस तरीके का कर्म करते हैं, उस तरीके का फल आपको भोगने को मिलता है। शनि उसी के अनुसार आपको परिणाम देते हैं, और यदि आपने अच्छे कार्य किए हैं तो शनि शुभ फल देंगे। वहीं अगर खराब कर्म करने पर बुरे दिन दिखाएँगे ही दिखाएँगे। तो भैया सतर्क हो जाओ, सावधान हो जाओ। जैसे कहा जा रहा है ये जो समय है, ये जो साल है शनिदेव का है, तो अपने कर्मों का जो लेखा जोखा आप अपने आप ध्यान रखें। और ये महीना जो अगस्त का है वो भी शनिदेव का है, तो भैया इस महीने भी सतर्क रहे। तो अब सबसे पहले तो कैसे पता लगाएँ कि भाई शनिदेव हमसे रुष्ट हैं, नाराज हैं, वो कैसे पता लगाएँ? मैं आपको बता दूँ, शनिदेव आपसे नाराज हैं इस बात का पता जितनी जल्दी आपको लग जाए ना, उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। पानी सिर के ऊपर से गुजर जाने पर उपाय करने से कोई लाभ नहीं होगा। शनिदेव जब नाराज होते हैं तो कुछ साइन देते हैं। इन संकेतों को समय पर रहते जान लेने से ही भलाई है। शनि जब खफा होते हैं तो जीवन में इन चीजों की जो परेशानियाँ हैं ना, आशीर्वाद स्वरूप प्रदान कर देते हैं। भाई तो इस तरीके का आशीर्वाद अगर आपको शनिदेव महाराज से नहीं चाहिए तो बच के रहना हमेशा की तरह। और सबसे पहला जो आशीर्वाद आ रहा है ना, जो परेशानी का आशीर्वाद जिसे कहेंगे, शनिदेव की कृपा आपके ऊपर आ रही है। अगर आपके कर्म अच्छे नहीं है तो सबसे पहला जो आपको फल भुगतने के लिए मिलेगा, धन की कमी, धन की हानि। जी हाँ, बिल्कुल सही बात सुनी आपने, धन से रिलेटेड, मनी से रिलेटेड, पैसे से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको झेलनी पड़ेगी। जीवन में परिश्रम करने पर भी पर्याप्त सफलता या धन की प्राप्ति नहीं होती है।
समझ लें कि शनि कहीं ना कहीं कोई अड़चन डाल रहे हैं। इस स्थिति में किसी योग्य शास्त्र अनुसार जो है ज्योतिष से आप मदद लीजिए, सलाह लेनी चाहिए और अपनी कुंडली का परीक्षण कराना चाहिए। यदि कुंडली में शनि की महादशा, अंतर्दशा, साढ़े साती या ढैया की स्थिति बनी रही है तो इस संबंधित उपाय आरंभ कर देना चाहिए। इससे संबंधित कोई उपाय आपको वो देंगे पंडित जी और उससे निर्धारित समय पर आपको प्रारंभ कर देना चाहिए। अगर कुंडली बनवानी है, दिखवानी है, मुझे भी दिखवा सकते हो, पर्सनली कनेक्ट होके और जानकारी ले सकते हो कि भैया शनि से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, उसके उपाय भी आपको हंड्रेड परसेंट दे दिए जाएँगे। वहीं दूसरा जो आशीर्वाद, प्रॉब्लम का, परेशानियों का जो आशीर्वाद की बौछार हो रही है ना, पहले तो मैंने बता दी कि भैया धन की हानि, धन की कमी, दूसरी जो है संबंधों में खराबी आनी शुरू हो जाएगी। जी हाँ, शनि की अशुभता का सबसे पहले आपके संबंधों में प्रभाव पड़ता है। पति, पत्नी, भाई, बहन, संतान, पिता, पुत्र के साथ आपके करीबी रिश्तेदार और मित्रों से रिश्ते खराब होने लगते हैं, जिस कारण लोग आपसे दूरी बना लेते हैं। एक तरह से आप अलग थलग पड़ने लगते हैं। शनि के अशुभ होने के कारण तलाक, विवाद और कोर्ट कचहरी के मामलों में आप फंसने लगते हो। तो जैसे मकड़ी का जाला है ना, जो फैला देती है मकड़ी और उसमें जो फंस जाए तो फंस जाए, निकल नहीं सकते, तो उसी तरीके का जाला जो है आपके लिए बुन दिया जाता है आपके कर्मों के अनुसार, और जितने बुरे कर्म उतना बड़ा जाला, और उससे निकलना भी उतना मुश्किल हो जाएगा। और उस जाले की जो वैलिडिटी है वो लिमिटेड पीरियड की है भाई, तो समय से पहले उन उपायों को करके उस जाले से निकलने की पूर्णता से कोशिश कर लो, वरना अन्यथा आपको फंसने से कोई नहीं रोक सकता। ये मैं डरा नहीं रहा हूं, सत्य वचन है। आप समझेंगे तो आप कर्म करेंगे और कर्म करेंगे तो आपको फल भी उसके अनुसार करने को मिलेगा या खाने को मिलेगा। अब जो अगला जो आशीर्वाद है परेशानियों भरा, वो है आपकी पद और प्रतिष्ठा की हानि होना। जी हाँ, अचानक से पद और प्रतिष्ठा में कमी आने लगे तो समझ लें कि कहीं ना कहीं शनि खराब फल दे रहे हैं। करियर हो गया, जॉब हो गया, उसमें अड़चन आने लगे, उच्च पद पर आसीन होने के बाद भी मान सम्मान में कमी आने लगे तो शनि की स्तुति आरंभ कर देनी चाहिए और उन कार्यों से तौबा करनी चाहिए जिनसे शनिदेव भयंकर नाराज होते हैं।
शनि उन लोगों का वैभव नष्ट कर देते हैं जो पद पाकर अपनी शक्ति का गलत प्रयोग करते हैं। ऑफिस में अपने नीचे बैठे लोगों को परेशान करने लगते हैं। शासन, सत्ता की शक्ति पाकर जो लोग कमजोर और गरीबों को सताने लगते हैं, शनिदेव उन्हें सबक सिखाकर ही मानते हैं। किसी भी शक्ति प्रयोग लोगों की भलाई के लिए करना चाहिए। जो लोग इसका फायदा अपने हितों के लिए करने लगते हैं ना, उन्हें शनि समय आने पर कठोर दंड और कष्ट प्रदान करते हैं। अब ये तो थी परेशानियों का आशीर्वाद जो शनिदेव की कृपा से आपको मिलता है आपके कर्मों के अनुसार। अब इनके उपाय भी हैं, भाई फंस गए हो तो निकालना ज़रूरी है, पर अगर जिन लोगों का अंत समय नहीं आया है और अभी भी अब वो संभल रहे हैं या समझ रहे हैं कि भाई मुझे अपने कर्मों का सुधार करना चाहिए, कहीं ना कहीं शनिदेव मुझसे रुष्ट है और इनको ठीक करना चाहिए, तो कैसे कर सकते हो, वो उपाय मैं आपको जल्दी से बताने जा रहा हूँ। तो आप इनको सुनिए, समझिए और उसके आधार पर ये उपाय ज़रूर कीजिए अगर आपके साथ भी इनमें से कोई घटना घट रही है। सबसे पहले जो शनिदेव की नाराजगी का कारण यदि ऐसी स्थितियाँ जीवन में बन रही हो ना, तो बिना समय गवाए सतर्क हो जाना चाहिए। शनि को ज्योतिष में तीनों लोक का न्यायाधीश बताया गया है। यदि शनि अशुभ हो जाए तो सबसे पहले आत्मचिंतन करना चाहिए। जाने अनजाने में यदि आपने किसी को ठेस पहुंचाई है तो बिना शर्त उस व्यक्ति से माफी मांगने पर देर नहीं करनी आपने। गलतियाँ या गलतियों के लिए क्षमा जरूर मांगे। क्षमा मांगने से कोई छोटा नहीं हो जाता। शास्त्रों में लिखा है कि क्षमा मांगना श्रेष्ठ व्यक्तित्व की निशानी होती है। गीता में भी भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि व्यक्ति यदि क्षमा मांगना और क्षमा करना सीख लेना तो सभी दुख नष्ट हो जाते हैं। क्षमा से ही भेदभाव और क्रोध को खत्म किया जा सकता है। शनि महाराज ऐसे लोगों का कल्याण करते हैं जो स्वयं को गलतियों से दूर रखते हैं। पश्चाताप की अग्नि में तप कर जो निकलता है ना, उसे शनि अपनी कृपा से तार देते हैं। अनुशासन में रहें, नियम कानून का पालन करें, प्रकृति व पशु और पक्षियों का संरक्षण करने वालों, मृत्यु तुल्य कष्ट झेल रहे व्यक्ति की सेवा व सहायता करने वालों को शनि जो हैं, शनिदेव जो हैं, कभी हानि नहीं पहुंचाते हैं। तो जिन भी लोगों के ऊपर इस तरीके की परेशानियाँ हैं, सबसे पहले उनसे यही निवेदन किया जाएगा कि भाई अपने कर्मों का सुधार करें, जितना हो सके अच्छे कर्म कमाएँ, पॉजिटिव रहें, और कुछ ऐसी जैसे प्राकृतिक की सेवा करें, नेचर की सेवा करें, नेचर को गंदा ना करें, पेड़ पौधे उगाएँ, अच्छे कर्म कमाएँ, गरीबों को खाना दें। और इसमें जो है शनिदेव तब भी प्रसन्न होते हैं जब आप अंधे लोगों की मदद करते हैं। हॉस्पिटलों में जाके आप बीमार जो आँखों की प्रॉब्लम जिनको है उनके लिए दवाइयाँ आप फ्री में बांटते हैं, या फिर अंधे लोगों को भोजन कराएँ, उनकी सेवा करें, इस तरीके का कार्य आप करते हैं ना, तो शनिदेव आपके ऊपर हंड्रेड एंड वन परसेंट अपनी कृपा बरसाते हैं। दूसरा, आप ये कर सकते हो कि काले और नीले रंग को थोड़ा-सा अवॉइड रखें और इनको कम पहने, इनका प्रयोग कम करें। और अगली जो चीज़ है कि ये है कि पीपल के पेड़ के नीचे एक मिट्टी के दिए में सरसों के तेल से बाती लगाते हुए शनिवार के शनिवार अपनी गलती की माफ़ी मांगते हुए एक दिया प्रज्वलित करें। इस तरीके से अगर आप कार्य करेंगे, शनिदेव आप पर कृपा करेंगे, न्याय करेंगे और जो भी आपके पाप कर्म हैं उनको नष्ट करते जाएंगे। आप जितने भी मजदूर होते हैं, जितने भी लेबर होते हैं, जितने भी कर्मचारी होते हैं जो आपकी सेवा के लिए आते हैं ना, तो नौकर हो गए, माली हो गए, किसी को भी आप काले रंग की कोल्ड ड्रिंक उनको फ्री में दे सकते हैं। अब जिनको भी मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं या अच्छे लग रहे हैं, उनसे निवेदन है प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें। कमेंट में जय शनिदेव या जय माता दी ज़रूर लिखें और दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय मां डाट काली।